और वहाँ वो एक व्यक्ति विशेष का प्रोग्राम था, इसलिए हम वहाँ नहीं गए। अगर उसको सब लोग मिलकर करते, सैनी समाज का ग्रुप करता, सैनी जागृति मंच करता, सैनी ऑल इंडिया सैनी सभा करती, या सैनी युवा मोर्चा करता, या अखिल भारतीय सैनी सभा उसको करती, तो आदेश सैनी सब उसको सैनी सम्मेलन नहीं कहूँगा, मैं उसको कांग्रेस का प्रोग्राम भी नहीं कहूँगा, उसको मैं कहूँगा वो साहब सिंह का प्रोग्राम था। बेसिकली पर्टिकुलर एक आदमी का प्रोग्राम था।
वो व्यक्ति।
समाज के ठेकेदार कह रहे हो, लोग घर के ठेकेदार नहीं हो रहे हैं। <laughs> मोनू जी मैं आपको कहूँ, घर के ठेकेदार नहीं है आज की डेट में। मैं घर की गारंटी नहीं ले रहा हूँ तो मैं समाज की गारंटी कैसे ले लूँगा? तो लेकिन
नमस्कार, स्वागत है आपका Breaking Plus News में। मैं हूं आपके साथ सूर्यवंशी मोनू सैनी। आज हम रुड़की में मौजूद है और मेरे साथ में बात करने के लिए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जो है आदेश सैनी जी मेरे साथ में मौजूद है बात करने के लिए, इनसे बात करेंगे। कल रुड़की के अंदर जो है एक कार्यक्रम हुआ सैनी सम्मेलन के नाम से, और उसमें जो है मुख्य अतिथि जो है हरीश रावत जी रहे और कांग्रेस पार्टी के बैनर तले वो कार्यक्रम हुआ था। तो उसी संबंध में बात करने के लिए आदेश सैनी जी मेरे साथ में है, कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता भी है और सैनी नेता भी जो है, है। तो तमाम मुद्दों पर बात करेंगे। आदेश जी, सबसे पहले तो स्वागत है आपका Breaking Plus News में।
धन्यवाद मोनू जी, आपको ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ से बहुत बहुत आपको धन्यवाद कि आज आप मेरे निवास पर आए। आपका मैं पुनः फिर धन्यवाद देना चाहता हूँ।
अच्छा आदेश जी, आ, कल रुड़की में एक सैनी सम्मेलन हुआ और सैकड़ों की तादाद में वहाँ पर भीड़ हुई। आप इस कार्यक्रम को किस नज़रिए से और कैसे देख रहे हैं?
देखिए मोनू जी, मैं उसको सैनी सम्मेलन नहीं कहूँगा, मैं उसको कांग्रेस का प्रोग्राम भी नहीं कहूँगा, उसको मैं कहूँगा वो साहब सिंह का प्रोग्राम था। बेसिकली पर्टिकुलर एक आदमी का प्रोग्राम था, व्यक्ति विशेष का, व्यक्ति विशेष का प्रोग्राम था।
वो व्यक्ति विशेष का प्रोग्राम था।
अगर पार्टी का होता तो आदेश सैनी सबसे पहले पार्टी के प्रोग्राम में होता।
ठीक है।
अगर वो सैनी सम्मेलन होता तो आदेश सैनी सबसे पहले समाज के तत्पर में खड़ा होता, और ऐसे हमारे रुड़की के सभी लोग वहाँ पर मौजूद होते, हमारे उत्तराखंड के मौजूदा सैनी समाज होता, और हमारी कांग्रेस पार्टी के और भी लोग वहाँ होते अगर वो दोनों ही उसका। इसलिए मैं कहता हूँ,
लेकिन कार्यक्रम का नाम सैनी सम्मेलन के नाम से दिया गया।
देखियो उसका अब उस प्रोग्राम को आप कुछ भी नाम दे दीजिए, आप तो वहाँ उसको कवरेज भी कर रहे थे उस समय, आपने भी देखा होगा कि बहुत सारे लोग उस नाम को सुनकर, क्योंकि एजेंडा छुपा था उसका, उस रैली का एजेंडा छुपा हुआ था कि जैसे कह देते हैं कि, कि बिकने वाला सामान कुछ और है और देने,
यानी कि यानी कि यह है कि वहाँ पे कुछ लोग भी कह रहे थे कि जो है हमें इस कार्यक्रम में जो बुलाया गया है वो सैनी सम्मेलन के नाम पे बुलाया गया है।
वो बिल्कुल सही कह रहे हैं। अगर
यानी कि यानी कि यह है कि सहाब सिंह सैनी ने इस तरह से जो है कार्यक्रम में बुलाया आसपास के लोगों को, तो वो गुमराह करके बुलाया है।
गुमराह करके, देखो मैं उसको गुमराह भी नहीं कह सकता क्योंकि उसको अपनी लीडरशिप यहाँ करनी है। और अगर वो हमारी पार्टी में आए उनका स्वागत है, हम लोग उनका स्वागत भी करते हैं। अगर वो आना चाहते हैं, भाई उन्होंने ज्वाइनिंग भी कर लिया, उत्तराखंड में आना चाहते हैं तो हम उनका welcome करना चाहते हैं। लेकिन हमारे समाज को झूठ बोलकर एक सैनी सम्मेलन के नाम पर बुलाकर वहाँ दूसरे समाज को भी बुलाना ये कोई ठीक नहीं है। अगर आप लीडर हैं तो लीडर की तरह बात करिए। आप तो हमारे समाज के बड़े कद्दावर लीडर में आते हैं साहब सिंह जी।
एक एक मंच से एक आवाज़ और निकली कि इस पूरे सैनी समाज ने, उत्तराखंड के पूरे सैनी समाज ने जो है आज कांग्रेस का दामन थाम लिया है, कांग्रेस का जो है साथ दे रहे हैं। और आने वाले चुनाव में जहां भारतीय जनता पार्टी का सैनी समाज का एक ठप्पा लगा हुआ था कि भारतीय जनता पार्टी का जो है सैनी समाज माना जाता था, उस रैली के माध्यम से एक संदेश और गया है कि पूरा का पूरा सैनी समाज जो है आज जो है कांग्रेस के साथ में आ गया। इस बारे में क्या कहें?
बिल्कुल ठीक कह रहे हो मोनू जी। अभी हम लोगों ने सबसे पहले सुभाष जी से शुरू किया था।
क्या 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 सहाब सिंह सैनी जी जो है पूरे सैनी समाज के, उत्तराखंड के सैनी समाज की बात करें तो उनके ठेकेदार हैं?
नहीं, ऐसा कोई, देखो हमारी बिरादरी में
तो तो इस बात को इस बात को कैसे कह सकते हैं कि सहाब सिंह सैनी जो है ठेकेदार नहीं है और पूरे समाज की बात कर रहे हैं कि जो है पूरा उत्तराखंड का सैनी समाज आज कांग्रेस पार्टी के साथ है?
देखिए आजकल तुम समाज के ठेकेदार कह रहे हो, लोग घर के ठेकेदार नहीं हो रहे हैं। <laughs> मोनू जी मैं आपको कहूँ, घर के ठेकेदार नहीं है आज की डेट में। मैं घर की गारंटी नहीं ले रहा हूँ तो मैं समाज की गारंटी कैसे ले लूँगा? तो लेकिन आज कांग्रेस के साथ, आज माननीय पूर्व मुख्यमंत्री श्री हरीश रावत जी के साथ आज सैनी समाज कंधे से कंधा मिलाकर चलने का काम कर रहा है। इसके यानी पहले तो हम लोग बहुत कम थे कांग्रेस में, यानी गिने चुने लोग हुआ करते थे हम।
यानी कि आपका कहना है कि हरीश रावत जी के साथ में आज सैनी समाज है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आज हरीश रावत के साथ और पार्टी के साथ सैनी समाज ताकत से खड़ा है। इसका आने वाले समय में कांग्रेस को बहुत लाभ मिलेगा और आने वाले, और इसके साथ साथ कांग्रेस को नहीं है, सैनी समाज को दूसरी पार्टियों का भी लाभ मिलेगा। क्योंकि पहले हम लोग एक ही पार्टी में गिनती आती थी, आज की डेट में हम लोग जब एक पार्टी उसको कुछ देगी तो दूसरी भी उसको देने की कोशिश करेगी। तो एक सैनी समाज में दोनों ही, जैसे यहाँ उत्तराखंड के अंदर दो पार्टी होती हैं, भाजपा और कांग्रेस। तो भाजपा ने अभी तक उन्होंने सोचा कि ये सब पूरा वोट हम लोगों का होगा, लेकिन नहीं, अब जब वो दूसरी तरफ उसका कांग्रेस में भी उसका झुकाव होगा तो मेरे ख्याल से सैनी समाज को दूसरी पार्टी में भी लाभ होगा। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन आज, आज जैसे जैसे लोग मैं एक दिन छोड़ते हैं तो दूसरे दिन हमारा एक कांग्रेस का लीडर, एक बीजेपी का लीडर कांग्रेस में ज्वाइनिंग कर रहा है, तो हम सोचते हैं कि हमारा कांग्रेस की पार्टी भी और ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत होगी और हम आने वाले 2022 में अपनी सरकार में हमारी भूमिका होगी।
तो उस कार्यक्रम का क्या मानते हैं आप? आप उसको सैनी सम्मेलन भी नहीं कह रहे हैं, आप उसे कांग्रेस पार्टी का कार्यक्रम भी नहीं कह रहे हैं, आप उसको जो है सहाब सिंह सैनी का निजी कार्यक्रम कह रहे हैं।
नहीं, वो बिल्कुल सही है, उसमें वो तो सबको दिख ही रहा है कि वो निजी निजी प्रोग्राम है। अगर वो निजी नहीं होता तो सभी लोग वहाँ होते। भाई अगर वो लीडर को भी बुलाता और भी समाज के लोग होते, मौजूदा लोगों को बुलाते, तो वहाँ कम से कम मित कुछ ही चेहरे आप, आप लोगों ने तो पूरी अच्छी तरीके से देखा होगा, कुछ ही चेहरे वहाँ थे जो उनके साथ थे।
आप भी नज़र नहीं आए वहाँ।
देखिए, जब मेरे पास कोई बुलावा नहीं है तो मैं कैसे चला जाऊँ? अगर वो पार्टी का होता तो मैं ज़रूर जाता, क्योंकि वो मेरे दिल में बसी हुई है, क्योंकि पार्टी मेरी माँ के समान है, मैं उस पार्टी का सम्मान करता हूँ, तो मैं वहाँ वैसे भी चला जाता। लेकिन वो पार्टी का भी नहीं था, क्योंकि अगर वो सैनी समाज का होता, सैनी समाज वो चीज़ है।
अगर पार्टी का नहीं था तो वहाँ हरीश रावत जी क्या कर रहे थे? वो वहाँ पे वहाँ पे वहाँ पे बैनर क्यों लगे हुए थे पार्टी के?
देखो, ये ये तो बाद में पता चला ना वहाँ, वो एजेंडा बाद में पता चला वहाँ। वहाँ कहीं जब बाहर सड़क पे आप कोई बैनर देखोगे या कहीं, उसमें कहीं कुछ नहीं, सैनी सम्मेलन लिखा हुआ था।
नहीं, सैनी, अगर चलो सैनी सम्मेलन लिखा है तो सैनी के नाम पे तो आपको जाना चाहिए था।
देखिए, सैनी सैनी में भी हमारा यह है ना कि सैनियों में भी अब मान लो वो आए, अब मैं बिना बुलाए थोड़ा ही जाऊंगा, मैं बिना बुलाए नहीं जाऊंगा। अगर मुझे बुलाते तो मैं जाता। और वहाँ वो एक व्यक्ति विशेष का प्रोग्राम था, इसलिए हम वहाँ नहीं गए। अगर उसको सब लोग मिलकर करते, सैनी समाज का ग्रुप करता, सैनी जागृति मंच करता, सैनी ऑल इंडिया सैनी सभा करती, या सैनी युवा मोर्चा करता, या अखिल भारतीय सैनी सभा उसको करती, तो आदेश सैनी सबसे पहले खड़ा हुआ दिखाई देता।
तो क्या लगता है वो जो भीड़ वहाँ पे थी, वो भीड़, वो तमाम लोग सैनी थे, आप किस तरह से देख रहे हैं? क्या वो तमाम लोग सैनी थे या फिर कौन लोग थे वो जो यहाँ पे भीड़ जुटाई गई थी?
देखिए, इसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता कि वहाँ कौन थे, क्योंकि मैं गया नहीं प्रोग्राम में, तो मुझे इसके बारे में नहीं पता।
आपने देखा होगा सबसे ज़्यादा यूपी ग्यारह नंबर की वहाँ पे गाड़ी खड़ी मिली और कुछ वीडियो भी वायरल हुई जिसमें जो है हुड़दंग मचा रहे थे रास्ते में कुछ लोग।
देखिए, उस बारे में मैं कुछ नहीं, जब मैं प्रोग्राम स्थल पर ही नहीं गया तो मैं आपको ना तो गाड़ी का बता सकता, ना मैं वहाँ के लोगों को बता सकता। मैंने आ, आपने मेरे से जो पूछा मैंने उसके बारे में सही बताया कि भाई मेरे पास कोई ऐसा पत्र नहीं या चिट्ठी नहीं थी। हाँ, अगर अगर वो समाज का होता या कांग्रेस का होता तो ज़रूर वो हम हमारे पास कुछ ना कुछ उसका होता, लेकिन ऐसा कुछ है ही नहीं। यानी इसका मतलब मैं तो मानूँ कि विशेष का ही है, जब हमारे पास चिट्ठी नहीं है और कांग्रेसियों के पास चिट्ठी नहीं है, समाज के और लोगों के पास नहीं है, तो उसको दोनों इस तरह से देखें तो वो एक एक पर्टिकुलर एक आदमी का प्रोग्राम था, वो अपनी ताकत दिखाना चाहते होंगे, इस वजह से उनका होगा।
इस आप क्या मानते हैं, क्या उद्देश्य हो सकता है इसके पीछे?
देखिए, इसका उद्देश्य आप कह सकते हैं कि साहब सिंह जी अपनी राजनीति दोबारा से यहाँ स्थापित करना चाहते हों।
सैनी समाज में एक लीडर स्थापित होना चाहते हो, इस तरह की उन्होंने जो ये प्रोग्राम किया है। तो।
तो आप देख सकते हैं आदेश सैनी जी मेरे साथ में थे, जिनका साफ तौर पर कहना है कि कल जो उत्तराखंड के अंदर जो एक कार्यक्रम सैनी सम्मेलन के नाम से हुआ है, वो क्यों ना तो पार्टी का कार्यक्रम था, ना ही वो सैनी सम्मेलन के मतलब कि समाज का कार्यक्रम था। इनका कहने का मतलब ये है कि वो मतलब कि व्यक्ति विशेष का कार्यक्रम था, यानी कि सहाब सिंह सैनी का वो व्यक्तिगत कार्यक्रम था। तो कैमरा पर्सन देव के साथ मोनू सैनी, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश।